नमस्कार, स्वागत है आपका Capital TV Bihar के स्पेशल शो चुनावी चौसर में और मैं हूं आपके साथ आत्मजा। खगड़िया का राजनीतिक पारा काफी हाई हो चुका है। NDA और महागठबंधन की तरफ से मतदाताओं को अपने पाले में लाने की जोड़ आजमाइश की जा रही है। ऐसे में यह कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि दोनों गठबंधन के लिए खगड़िया चुनाव अग्नि परीक्षा के समान है। जी हां, बाढ़, सुखाड़ और रोजगार से ग्रसित खगड़िया में सात मई को वोट पड़ने वाले हैं। ऐसे में खगड़िया का राजनीतिक पारा काफी हाई हो चुका है। NDA और महागठबंधन की तरफ से मतदाताओं को अपने पाले में लाने की जोड़ आजमाइश की जा रही है, लेकिन मतदाता जो है काफी चुप्पी साधे हुए हैं। इस लोकसभा चुनाव को मतदाता काफी पेचीदा बना दिए हैं। ऐसे में यह कहना बिल्कुल गलत नहीं होगा कि दोनों गठबंधन के लिए खगड़िया चुनाव अग्नि परीक्षा के समान है। हालांकि आमने सामने की इस टक्कर में बाजी कौन मारेगा यह तो चार जून को मतगणना के बाद ही मालूम पड़ेगा। उम्मीदवारों की लेकिन बात करें तो NDA की तरफ से इस सीट पर लोजपा रामविलास के राजेश वर्मा को प्रत्याशी बनाया गया है। वह कुशवाहा जाति से हैं। वहीं इंडिया गठबंधन की तरफ से इस सीट पर माकपा ने संजय कुमार को प्रत्याशी बनाया, वह भी कुशवाहा जाति से ही आते हैं। यहाँ के जातीय समीकरण पर एक नजर डालें तो अति पिछड़ा और पिछड़ा वर्ग के वोटर जिसके लिए गोलबंद होंगे उसे ही इस चुनाव में ज्यादा फायदा देखने को मिलेगा। यहाँ यादव वोटरों की संख्या 3.5 लाख के करीब है। इसमें मुस्लिम मतदाता लगभग 1.5 लाख, इसके अलावा निषाद 1.5, कुर्मी व कुशवाहा जाति के वोटर 2.5 लाख, सवर्ण 1.5 लाख और पासवान मतदाता करीब 1.5 लाख है। ऐसे में मतदाताओं का साइलेंट मोड में आना किसी न किसी गठबंधन के लिए खतरे की घंटी के समान है। वोटर खामोश है। दोनों प्रमुख दलों के उम्मीदवारों के लिए सबसे बड़ी परेशानी तो यही है। NDA उम्मीदवार मोदी और नीतीश फैक्टर पर लगातार बात कर रहे हैं। विपक्ष राजेश वर्मा के उनके बाहरी होने को मुद्दा बनाए हुए हैं। दोनों ही उम्मीदवारों के अपने अपने दावे हैं। इस सीट पर मुकाबला मुख्यतः NDA और इंडिया के बीच ही है। मुस्लिम इलाकों में खगड़िया विधानसभा का जलकौड़ा हो, माडर हो या फिर परबत्ता के इलाके के मड़ैया, सबने चुप्पी साथ रखी है। लेकिन महिलाओं के बीच मुफ्त अनाज का असर साफ देखने को मिल रहा है। इसकी बातें भी हो रही हैं। यहाँ पर सम्राट चौधरी की रैली के बाद से कुशवाहा समाज जो है उसकी हवा भी बदलती हुई नजर आ रही है। वहीं तेजस्वी ने भी अपनी सभा का बिगुल बजा दिया है। NDA से लोजपा रामविलास के प्रत्याशी राजेश वर्मा क्षेत्र में अपने विकास के विजन को लोगों के सामने रख रहे हैं। साथ ही साथ वो पीएम मोदी और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के विकास के मॉडल की भी चर्चा कर रहे हैं। वह क्षेत्र में लोगों से कहते हैं, मेरी जीत का मतलब पीएम मोदी की जीत और उनको मजबूत बनाना।
हालांकि चुनावी रैलियां की अगर बात की जाए तो खगड़िया में NDA और महागठबंधन दोनों की रैलियों में अच्छी खासी भीड़ देखने को मिल रही है, जो दोनों खेमे को अभी तक ऑक्सीजन देने का काम कर रही है। खगड़िया में एक तरफ जहां महागठबंधन बाहरी प्रत्याशी के मुद्दे को ढाल बनाकर मतदाता के बीच पहुंच बनाने की जुगत में है, वहीं NDA मोदी का चेहरा आगे कर ज्यादा से ज्यादा मत पाने की चाह से मैदान में डट कर मुकाबला कर रहा है। बहरहाल जोर आजमाइश के इस खेल में किसके सर सेहरा बंधेगा यह तो आने वाला वक्त बताएगा, लेकिन मतदाताओं ने अपनी चुप्पी से दोनों खेमों की चिंताएं जरूर बढ़ा दी है। तो आपको क्या लगता है कि यहाँ पर किसके सर पे सेहरा सजेगा? आप कमेंट करके अपनी राय जरूर बताएं। वीडियो अच्छी लगी हो तो शेयर करें और आगे की तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ। देखते रहे Capital TV Bihar. धन्यवाद।